Hello friends, कैसे आप सब लोग, I hope दोस्तों सब बढ़िया होंगे, दोस्तों आज के इस वीडियो में हम discuss करने वाले HDFC Bank का Money Back Credit Card जहां दोस्तों इस credit card के बहुत सारे benefits और features है, लेकिन किसके लिए best है, वो सब कुछ हम discuss करेंगे इस वीडियो में, यानि कि इसके जितने भी major benefits है, features है, कौन से वाले person के लिए best रहने वाले है, और क्या वाकई में आपके लिए beneficial है कि नहीं है, सारी चीज़े इस वीडियो में कि इस वीडियो में आपको मिले वाली, तो make sure वीडियो जरूर वाच करें, ताकि एक better credit card आप लेके उसे utilize कर सकते हैं, तो चलिए without any delay चलता है, वीडियो को start करते हैं, दोस्तों इस credit card का नाम है, HDFC money back credit card और इसकी joining fees की बात करें, तो only 500 rupees plus taxes देके, इस credit card को लीना होता है, जैस आप fees पे करके इस credit card को लेते हो, तो यहाँ पर इतने ही आपको reward points देखने को मिल जाते हैं, यानि कि आपको 500 reward points as a welcome benefit इस credit card के अपसे मिल जाते हैं, लेकिन यह credit card अगर आपको lifetime free मिलता है, offer में, तो यहाँ पर यह 500 reward points आप expect मत करना, आपको यह reward points नहीं मिलेंगे, दोस्तों reward reward points की बात करें, इस credit card के तो यहाँ पर आप 500 रुपे कहीं भी spend करोगे, तो यहाँ पर 2 reward points इस credit card में आपको मिलेंगे, कुछ categories उन्होंने exclude करें, just like fuel transactions हो गये, wallet lood हो गया, या फिर e-vouches purchase हो गये, इन सभी categories में आपको यहाँ पर reward points नहीं मिलेंगे, और यहाँ पर reward points में भी इस credit card के अब से डीर सुरुपे भी, तो यहाँ पर दोस्तो जो reward points से वो काफी अच्छे मिलेंगे, यानिकि 5 tax reward points इस credit card के अब से आपको मिल जाते हैं, और online transactions में दोस्तो आप इन्हे statement cycle maximum 500 reward points कलेक कर पाएंगे, और इन्हांने specially mention किया है कि grocery transactions पर आपको maximum per statement cycle only 1000 reward points ही मिलेंगे अब बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर reward points की value की यानिकि बहुत सारे reward points मालेजिए, आपने खर्च करके पैसे खर्च करके आपको collect कर लिए, लेकिन उनकी value कितनी है, आपको कितना return मिलेगा उन reward points के बात ले, यहाँ पर reward points की value यहाँ पर only 20 पैसे आपको मिलने वाली है, और यहाँ पर अगर आप इन reward points को redeem करना चाहते हैं, तो minimum आपके पास धाई-जार reward points की value की बात करें तो यहाँ पर 20 पैसे किसाब से only 500 उनकी आपको value मिलने वाली है, यानिकि return आपको मिलने वाला है, धाई-जार reward points के बदले, इस trade card में आपको decent dining benefits टेखने को मिल जाते हैं, यानिकि इस trade card का खहना है कि यहाँ पर इनके जितने भी partner restaurant है, यहाँ पर SDFC बेंके यानिकि 2500 या फिर 3000 इनके partner restaurant है, उन पर plus swiggy dine out के जितने भी आप 20,000 plus partner restaurant है, उन पर दोनों पर 20% तर का आप off ले सकते हैं अपने restaurant bill पे, लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको जो payment है, वो य पर only 50,000 रुपीज भी spend करते हो, तो यहाँ पर आप एक gift voucher मिलेगा, जिसकी work up to 500 रुपीज तक रहती है, और हाँ अगर आप 50,000 रुपीज spend करते हो, तो यहाँ पर आपकी जो next year renewal fees है, 500 रुपीज वो भी यहाँ पर totally विवाफ हो जाएगी, fuel surcharge विवाफ पर एक rate card देता ह amount use करना है, और यहाँ पर 1% fuel surcharge विवाफ आपको मिलेगा, और maximum pulse treatment cycle, आप maximum 250 रुपीज तक का benefit ले पाएंगे, तो दोस्तों अगर आपके बास कोल भी credit card नहीं है, आप एक new भी person है, तो यहाँ पर इस credit card के लिए आप चाह सकते हैं, decent benefits हैं और यहाँ पर इस credit card की facilities हैं, उन्ह आप avail कर सकते हैं, लेकिन इससे भी अच्छा कोई credit card चीए, वैसे तो इसके decent benefits हैं, लेकिन इतने अच्छे भी benefits नहीं हैं कि आप इनसे maximum savings वगरा कर पाएं, क्योंकि इसमें जो reward points है, वो यहाँ पर उसकी value काफी कम है, तो दोस्तों recently मैंने एक video बनाई है, जिसमें कि यहाँ पर up to 8 credit cards मैंने बताएं, जिसमें कि आपको maximum benefits मिलेंगे और वो credit cards अभी यहाँ पर कुछ limited time के लिए lifetime free आपको मिल रहे हैं, तो यहाँ पर वो video भी आप check out कर सकते हैं, उसमें काफी अच्छे कासी benefits मिल जाते हैं उन सभी credit card की help से, तो description में आपको link मिल जाएगा था, उस video का आप easily check out कर सकते हैं, चली दोस्तों मलते हैं एक नए वीडियो में किसी एक interesting topic के साथ,